जैसे कि आप लोग यहां पर देख रहे है क्लिया भिया एक टॉम ब्लूटुटूट स्पिकर वार्लेस टीएफ कार्ड फाइब वाट का एक स्पिकर है तो यहां पर कोई सील बगया नहीं है जो प्लास्टिक का रेप बगया नहीं है तो सिंपूल अन्बोक्सिंग में यहां स साथ में प्रवाइट केया गया है तो यहां पर कुछ बीन रहे है आपको एक इसका है कि निकालने के लिए पर थोड़ा इसको सील किया गया है तो जल्दी से इसको नटा लेते ईहां पे देख रहे हैं आपby जैसे लग रहा देखने के लिए और यह काफी मतलब यूणिशा डिजाइन यहांपे किया गए अप्लोग यहां देख स़ाइब सब्सक्राइब निश्य के साथ में जो गिल बग रहा है जैसे कोई ही यहां पर प्रफाइब लग रहा है और यहां पर दिखिये तुद्धा अलग टैप का डिजाइन के तो जल्दी से को मैं कर लेता हूं ओन यहां पर पाउर प्लॉपुटूथ यहां पर आप लोग देख सक यह जो प्लस्तिक का ही होगा मेरे खाल से यहां पे कोई metal नहीं है प्लस्तिक है लेकिन quality इतना भी घटिया नहीं कह सकता और इतना बढ़िया भी मैंने ही कहूंगा क्योंकि प्लस्तिक को देख के लग रहे है इसा वहला ग्लोसी वाला जैसा नहीं लग रहा है कोई premium जैसा फिन कैसा बला इसका फिशार से क्या-क्या है इसके अंडर तो चलिए जलिए से इसका साउंट इसके लेते है यह सुन दे कैसा फिल होता है विप्स अब जो सेटिंग्स किया मैंने अपने फून पर बेस बुस्तर बेस को डाला है तो अभी फिल कर टेक कैसा बेस इसमें आ रहा है से अपने विल कर लो चाला है क्तिक ना क्तिक है अजए दोस्तों इंडूर का सांद आप लगों खेसा सांद लगा निशे कमेंड में जोड़ घॉताइक है ओर में अभी आप लोगों जितना हो सकते इंडूर का सांद प्रफॉरम करने की कोसिछ उनकाशिप प्ले चाहिए उसको फूल स्राउंट सांड में भी प्ले करके देखा बेस बूस्तर में भी प्ले करते हम मुझे आसा हुआ कि यह जो सोटा सा इस प्ले काह इतना बड़ा भी नहीं है आप लोग धेख सेके इसका बेस मुझे अध्या लगा दीप भी आप लोगो फील हो रहा ह टिपूल नाइन इसके किमत दिया गया है मतलब 2000 पर के किमत दिया गया है लेकिन मैं आप लोग को सची बार बता रहे हुँ यह 6 मौन का वारिंटी में आता है और आप लोग को यह मिल जाएगा लगभग 1000 में मिल जाएगा कभी कभी ऑनलाइन में 900 या 800 में आप लोगो मिलने की सांसे से तो यह उस बाज़र की हिसाब से अच्छा इसप्रिका कहूंगा मैं पोटोनिक साउंड राम जैसा इसका डिजाइन है पोटोनिक साउंड राम भी ऐसा इसप्रिका है तो उसके बाद आप लोग कमेंड कीजिए कौन्सा बाला साउंड अच्छा लगा अभी बात करते है इसका जो फांक्शन बगर क्या है स्प्रिकेशन क्या है मैं आप लोग को बता देता हूं तो आप लोग को यहाँ पर मिल रहा है 1200 में इसकी बेटरी है तो जल्दी से इसको निकाल लेंगे साजा से बहुत देर तक इसको लगा के रहेंगे तो इसका बेटरी खाड़ा बोने की सांचे से और बाकि आँचे 10 मितार डूरी चे यह काम हो जाएगा आप लोगों आँचे 10 मितार डूरी से यह काम करने जा रहेगा कानेक्टेर रहेगा बहुत हर ब्लूटूट डिवास में इतना ही मिलता है आप से आचे 10 बर्स से ज्यादा तो मुझे आस तक मिलने की सांचे ने जो ब्लूटूट फ्रिक्वेंची है 2.4 GHz का ब्लूटूट फ्रिक्वेंची है बाकि जो पावर आउपुट है इसका लगा प्ले करने बलूट इस ट्रेक को और मांक्रोफून को ले जाने बलूट बहुत डूर जितना डूर हो चेके प्लूट फुल्ले में मांक्रोफून को जितना डूर हो से के लेकर आ गया और आप लोग फिल कीजिए sound केसा आ रहा है दूर से मतलब इस्सेश्कर का मुझे तो ठीक था की लग रहा है हलांकि बेस थोड़ा मतलब हलका हो गया है लेकिन साउन डूटक आ रहा है क्लियर आ रहा है और मेरे पास जो माइक है बोया का 2M1 माइक है वो बहुत लंबा होता है तो आप लोग यकिन कर लिजे कितना दूरी से मैं अभी इसको प्ले कर रहा हूँ तो अभी मैं थोड़ा पास जाने वाला हूँ इस भिकार के मैं ट्राइ करने वाला डॉल्बी साउंड के साथ जो मेरा टैब है उसमें डॉल्बी आउट्पूट होता है तो मैं भी देख लान डीपी का एक स्वांग प्ले कर लेता हूँ इसा वाला स्वांग है इसको अल्लेडी मैंने कानेक करके रखा हूँ आए अब फिल को खूल कर देते हैं यहां में भी फूल हो गया है और डॉल्बी यहां पर ओन है अभी दोल्बी ओफ है मैं भी ओन करके प्ले करने वाला हूँ मेरे पास है आज यह पाप मनी जो अंधेरे का मनी है यह आज मेरे पास है और मैं आप लोगों बताने वाला हूँ आउट्डोर का साउंड मुझे कैसा फिलवा मैं आप लोगों मजा कर रहा हूँ तो इसके लिए इग्नोर कीजिए और आउट्डोर का साउंड मुझे ऐसा लगा कि बहुत ही क्लियर है दूर टक साउंड गया मैं आप लोगों को माइक्रोफून दूर टक ले जाके आप लोगों को सुनाने की कोशिश की कैसा वहला साउंड था और बेस भी सही है बाहर में भी थोड़ा आ बहुत जड़ा है भी नहीं है तो आप लोग के अपने अपनी राय है तो और यह मनी कैसा लगा मुझे बताई है यह एक्शली ठीडी मून है मैं जो अनलाइन से इसको पार्शेस किया था तो आप लोग इसका अन्बोक्सिंग भी देखना साहे तो देख सकते है मेरे पास अ